यह जर्मन मेड M3 Amphibious Rig यह एक सल प्रोपेल्ड Amphibious Bridging वीकल है जिसे टैंक्स और दूसरे वीकल्स को इसकी मदद से ब्रिज पार करवाया जाता है इसे 1982 से 1990 से तक डिजाइन किया गया और 1994 से प्रोडियूस किया जा रहा है इसे मेंली जर्मन आर्मी के लिए प्रोडियूस किया गया था इनकी खास बाती है ना सिर्फ यह जमीन पे चल सकते है बलकि पानी पे भी फ्लोट कर सकते है इस वीकल की operational range 750 किलोमेटर है और इसकी maximum speed 80 किलोमेटर पर आर है इसमें यूज होने वाली motor भी बहुत powerful है जिससे यह पानी में भी high speed पर travel कर सकती है और यह वीकल bridge बनाने में भी सक्षम है यह रिक की मदल से link किया जाते है और फिर bridge बनाकर tanks और trucks को पानी पे भी operate किया जा सकता है जिससे इसकी मदल से arms ammunition और किसी भी तरह की गाडिया को नदी के ऊपर से ले जाए जा सकता है और यह efficient भी बहुत है क्योंकि यह bridge सिर्फ 15 मिनिट में बनके त्यार हो जाता है और इसे 2003 में इराक invasion में भी यूज किया जा चुका है इसकी हर एक यूनिट का प्राइस साथ मिलियन यूएस ओलेडर जो कि साठ करोड रुपए है दोस्तों वैसे आपको क्या लगता है कि इंडिया को भी ऐसे vehicles खरीदने चाहिए comment करके ज़रूर बताए वीडियो अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करना ना मुली